नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC Cracker में। तो Bank of India में नई वैकेंसी निकली है जो कि रेगुलर बेसिस पर भी है और कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस भी है। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे कि किस तरीके से जो है एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा, एज लिमिट क्या रहने वाली है और क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। तो सबसे पहले तो जो मेन पॉइंट है वो देख लेते हैं। जो लास्ट डेट है आपकी फॉर्म फिल करने की वो आपकी 10 मई है, तो 10 मई से पहले आप लोग अपने फॉर्म फिल कर लीजिएगा। तो अभी हम देख सकते हैं रेगुलर बेसिस पे जो वैकेंसी है वो आपकी ये है, ठीक है। तो रेगुलर बेसिस की ये वैकेंसी है। टोटल पोस्ट है आपकी 594 पोस्टें हैं। तो इसमें आपकी एज लिमिट में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले पोस्टें देख लेते हैं कौन कौन से जो है आपकी पोस्ट रहने वाली है। इकोनॉमिक्स की दो पोस्टें हैं, स्टैटिकेशन की दो पोस्टें हैं, रिस्क मैनेजर की आपकी दो हैं, क्रेडिट एनालिस्ट की 53, क्रेडिट ऑफिसर की 484 और टेक की आपकी 9 पोस्ट हैं, IT officer की 42। तो टोटल आपकी 594 पोस्ट हैं। तो एज लिमिट की बात कर ले तो जनरल कैटेगरी की एज लिमिट आप देख सकते हैं, मिनिमम आपकी एटी, एट, ट्वेंटी एट होनी चाहिए, मैक्सिमम 35। इसी तरीके से आपकी जो है क्रेडिट एनालिस्ट की 30 से लेके 38 तक, ठीक है। क्रेडिट ऑफिसर की 20 से लेके 30 तक, टेक की आपकी 25 से 85, 25 से लेके 35 तक। इसी तरीके से IT officer की 20 से 30 तक। इसमें आपको ओबीसी में 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, एससी एसटी में 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा और फिजिकल हैंडीकैप को 10 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। इसके बाद कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे भी पोस्टें हैं, तो इसमें लेकिन कुछ पोस्टों में जो है आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो वो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। लेकिन टोटल जो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस्ड पोस्ट हैं वो आपकी 102 पोस्टें हैं, ठीक है। तो ये आपकी पोस्टें होंगी। अब देख लेते हैं कि किस तरीके से हमारा पे स्केल रहने वाला है। तो पे स्केल आपका जो है जूनियर मैनेजर ग्रेड का जो रहेगा आपका 36,000 से लेके, ठीक है, तो ये फ्लक्चुएट होते रहता है, तो मिनिमम आपको 36,000 मिलेंगे, मैक्सिमम आपके 63 तक रहेंगे, ठीक है। तो ये आपका पे स्केल के अकॉर्डिंग रहता है। मिडिल मैनेजर की जो है आपकी 48 से लेके 69 तक रहेगी। मिडिल मैनेजर ग्रेड, ठीक है, थर्ड की आपकी 63 से लेके आपकी एट सेवेंटी एट तक रहने वाली। सीनियर मैनेजर ग्रेड स्केल की 76 से लेके 89 तक जो है आपकी 1000 में सैलरी रहेगी, ठीक है। तो इसके बाद ये देख सकते हैं आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल पोजीशंस ये हैं। एलिजिबिलिटी सबसे मेन जो रहेगा हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया किस तरीके से रहने वाला है। नेशनैलिटी आपकी इंडिया, नेपाल, भूटान होनी चाहिए। देन आपकी हम देख लेते हैं कि क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। So eligibility criteria on regular basis, तो जो रेगुलर बेसिस पे वैकेंसी निकाली गई है इकोनॉमिक्स की, तो इसमें 2 वैकेंसीज हैं और 28 से लेके 35 की एज तक के अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो मांगा गया है post graduation degree in economics, ठीक है, इकोनॉमिक्स में मांगी गई है, आपका रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आप होने चाहिए। इसमें आपका 4 year experience as officer in finance institute, bank ranking, ठीक है, एजेंसीज, तो ये आपका जो है एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है, तो आप लोग चेक करके देख सकते हैं। स्टैटिकेशंस, इसमें 2 वैकेंसी है, इसमें आपको full time manager post graduate in statistics में आपका जो है graduation, post graduation PG होना अनिवार्य है, ठीक है। चार साल का एक्सपीरियंस इसमें भी मांगा है, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये पीडीएफ में आपको टेलीग्राम लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा। रिस्क मैनेजर की जो है आपकी टू वैकेंसीज है, इसमें आपका certificate in risk management from global association of risk का होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। ये आपके पास सीए हो या personal risk manager officer from, ठीक है, तो ये आपकी वैकेंसी रहेगी। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है आपकी क्रेडिट एनालिस्ट की है, जिसमें कि आपको टू इयर्स का फुल टाइम एमबीए, ठीक है, इसमें 53 वैकेंसी है, तो इसमें आपका एमबीए मांगा गया है और टेन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। सबसे मेन जो रहेगा आपका क्रेडिट ऑफिसर, ठीक है, तो इसमें आपका जो है वर्क एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है और 484 वैकेंसीज़ हैं। एज लिमिट आप देख सकते हैं 20 से लेकर 30 तक की है। साथ में इसमें एस सी, एस टी और ओ बी सी को जो रिलैक्सेशन मिलेगा वो सभी में है, लेकिन इसमें जो मांगा गया है डिग्री ग्रेजुएशन मांगी गई है, डिसिप्लिन फ्रॉम मिनिमम आपकी सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए अलोंगिंग विद एम बी ए, ठीक है। तो ये आपका अगर अलोंगिंग विद है तो ठीक है। फाइनेंस बैंकिंग, ठीक है, ये आपका होना चाहिए। Candidates appearing in first year examination of M B A, अगर आप सपोज एम बी ए कर रहे हैं तो आपका जो रिजल्ट है वो इकतीस मार्च 2022 से पहले डिक्लेयर हो जाना चाहिए, ठीक है। और सी ए और आई सी डब्ल्यू ए कर रहे हैं उनको भी जो है इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है। तो ये आपका रहेगा आपका क्रेडिट ऑफिसर की वैकेंसी। इसके बाद देख लेते हैं टेक्निकल की, तो ये सिर्फ नाइन पोस्ट हैं, तो इसमें आपका degree in engineering on one of the stream mentioned below, तो आपकी डिग्री होनी चाहिए। तो ये आपका इसमें तीन साल का मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है। आईटी ऑफिसर्स डाटा सेंटर की इसमें भी आपका मिनिमम टू इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो इसमें आपका बीटेक होना चाहिए आईटी से, ठीक है। तो ये आपका मिनिमम सिक्सटी परसेंट आपकी जो है फर्स्ट डिवीज़न होना है, ठीक है। तो ये हमने डिस्कस कर ली कि क्या आपका जो है क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो सबसे ज़्यादा जो अच्छी पोस्ट है जिसमें कि एक्सपीरियंस बहुत से लोगों के पास नहीं होगा, तो वो लोग क्रेडिट ऑफिसर की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपका एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। तो इसमें इसका आप स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से ये पॉइंट्स को पढ़ लेना, तो इसके बाद आप लोग इसमें अप्लाई करिए। तो अब देख लेते हैं और जो है नेक्स्ट प्रोसेस किस तरह से रहने वाली। तो कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस देख सकते हैं। तो इसमें रिजर्वेशन जो है आपकी पोस्ट में किस तरीके से रहने वाला है, फाइव परसेंट का जो है आपको रिलैक्सेशन मिलेगा S C, S T, O B C और फिजिकल हैंडीकैप में। सपोज़ आपकी जो है सिक्सटी परसेंट नहीं है, ठीक है, सपोज़ आपकी फिफ्टी फाइव परसेंट है किस में, डिग्री में, तो आप लोग भी एलिजिबल हो सकते हैं, ठीक है। तो मिनिमम आपका जो है S C, S T, O B C, physical handicap के लिए fifty five percent minimum education qualification में जो आपके मार्क्स हैं वो होने चाहिए। अगर आपके पास 54.99 भी है तो उनको ट्रीट किया जाएगा 55% की तरह ही, ठीक है। इस तरीके से देख लेते हैं कि अप्लाई जो है आप ऑल इंडिया कर सकते हैं, ठीक है। तो कहीं से भी आप अप्लाई कर सकते हैं और सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो डिफरेंट पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई मत करिएगा।
इसके बाद एज पे बात कर लेते हैं तो आप देख ही सकते हैं पाँच साल का आपको एस सी एस टी में मिलता है, ओ बी सी में तीन साल का मिलता है, फिजिकल हैंडीकैप को आपको दस साल का और एक्स आर्मी ऑफिसर को भी पाँच साल का मिलेगा। फिफ्थ पॉइंट है पर्सन अफेक्टेड बाई 1984 में जो आपका सिख दंगे हुए थे वो अफेक्टेड है, उनको भी आपको पाँच साल का जो है रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। तो ये आप तो एग्ज़ाम प्रोसीजर जो रहेगा ऑनलाइन टेस्ट रहेगा, ठीक है। तो इसमें आपका पर्सनल इंटरव्यू भी हो सकता है depending on the number of applicant और एलिजिबल कैंडिडेट्स। तो इंटरव्यू भी हो सकता है छोटा मोटा। तो ऑनलाइन एग्ज़ाम रहेगा सबसे पहले, जिसमें कि पूछा जाएगा English language, professional knowledge, general awareness with special reference to banking industries, ठीक है। तो मिनिमम आपका जो है 200, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं 50 नंबर का ये रहेगा, प्रोफेशनल नॉलेज के 100 नंबर और 25 नंबर का आपका ये रहेगा। तो 25 नंबर मेरे ख्याल से इंटरव्यू का भी रहेगा। तो ये सभी मिला के आपको 200 नंबर का एग्ज़ाम रहेगा। तो ये अभी 150 नंबर का है, तो ये आपका सीबीटी मोड में रहेगा, ऑनलाइन मोड में। तो अभी तो एप्लीकेशन फ़ीस भी देख लेते हैं कैटेगरी वाइज, जिसमें कि एस सी एस टी को जो है वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ देने होंगे और जनरल और अदर्स को जो है आठ सौ पचास रुपये देने होंगे, प्लस जो है आपके चार्जेस रहेंगे। तो मान के चलिए नौ सौ रुपये का आपका जो है फॉर्म रहने वाला है। आपको जो अप्लाई करना है वो आपको Bank of India की वेबसाइट में जाके कैरियर ऑप्शन में जाके वहाँ पे आपको दिख जाएगा। जो नोटिफिकेशन दिखेगा recruitment officer in various stream up up to scale fourth, ठीक है। तो ये यहाँ पे जाके आप लोग जो है अपना रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म फिल कर लेना। जनरल कैंडिडेट्स के लिए जो आपका फॉर्म रहने वाला है वो 850 प्लस चार्जेस रहेंगे। तो इस तरीके से आप पेमेंट अपनी कर लीजिएगा। इसमें आपकी फ़ोटोज़ वोटोज़ सभी कुछ मांगा जाएगा, तो गाइडलाइंस आप पूरी पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही अपना जो है फॉर्म को फिल कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये इंस्ट्रक्शंस देख सकते हैं किस तरीके से जो आपको फॉर्म फिल करना है, किस तरीके से जो है अपनी डिटेल्स को फिल करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।